मंत्रियों के अधिकार छीन लिए थे और मंत्रियों के इलाकों में भ्रष्ट नौकरशाहों को नियुक्त कर दिया था, जो मंत्री विधायक की सुनते ही नहीं थे। एक और पूर्व मंत्री अमरजीत भगत ने कहा कि पार्टी के शीर्ष नेता केवल अपनी अपनी देख रहे थे, इसलिए पार्टी हार गई। नमस्कार, मैं कोमल सिन्हा, आप देख रहे हैं news1today. वहीं टिकट काटे जाने से नाराज एक विधायक ने तो प्रदेश की प्रभारी कुमारी सैलजा को हीरोइन बताते हुए उन पर कई गंभीर आरोप लगाए। एक अन्य पूर्व विधायक ने तो पार्टी के एक नेता पर पैसे लेने के आरोप लगाए। वहीं चुनाव हारने वाले पूर्व विधायक ने अपने ही नेताओं पर चुनाव हरवाने का आरोप लगाया है। Congress ने इन आरोप प्रत्यारोप के बीच कुछ नेताओं को नोटिस जारी कर स्पष्टीकरण की मांग की है। इधर चुनाव हार चुके सांसद और पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैज ने बताया कि bhupesh baghel जी के खिलाफ कई गंभीर आरोप लगाए गए हैं, ये उचित नहीं है। अगर कोई बात है तो उसे पार्टी फोरम में रखना जाना चाहिए। पार्टी नेताओं की सार्वजनिक आलोचना किसी भी हालात में बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। वहीं 2018 में छत्तीसगढ़ में विधानसभा की 90 सीट में से सार्वजनिक 71 सीटों पर कब्जा करने वाली congress party और सरकार के 5 साल बहुत शांति से गुजरे हो, ऐसा नहीं है। मुख्यमंत्री के 4 दावेदारों bhupesh baghel, चरणदास महंत, टी एस सिंहदेव और ताम्रध्वज साहू में से bhupesh baghel की ताजपोशी ही बड़ी मुश्किल से हो पाई। इसके बाद करीबन 2.5 साल और दौर शुरू हुआ, जबकि टी एस सिंहदेव को मुख्यमंत्री बनाने के बजाय bhupesh baghel ने टी एस सिंहदेव के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। वहीं Congress विधायक दिल्ली पार्टी मुख्यालय में bhupesh baghel को मुख्यमंत्री पद से हटाए जाने के खिलाफ धरना प्रदर्शन करने लगे। रायपुर में भी यही हाल रहा। टी एस सिंहदेव का चेहरा मुख्यमंत्री बनाने के वादे अपने इच्छा को आधा बताते और आधा छुपाते रह गए। रायपुर में एक वरिष्ठ पत्रकार कहते हैं कि शुरुआती 2.5 साल के बाद नेता, अफसर और पत्रकार तय ही नहीं कर पाए कि वो छत्तीसगढ़ में किसके साथ रहेंगे। वहीं उन्हें Congress नेता पर भरोसा था कि वो देर सवेर टी एस सिंहदेव को सीएम जरूर बनाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। bhupesh baghel ने राज्य में अपने तरीके से congress party और सरकार को चलाना शुरू कर दिया। यह सिलसिला चुनाव तक जारी रहा। राज्य की ऊर्जा नगर कहे जाने वाले कोरबा के विधायक और राजस्व मंत्री जय सिंह अग्रवाल अपने इलाके में तैनात किए जाने वाले कलेक्टर और पुलिस के खिलाफ लगातार मुखर बने रहे। इन दिनों ईडी की न्यायिक हिरासत में जेल में बंद आईएएस रानू साहू के खिलाफ तो जय सिंह अग्रवाल ने मोर्चा ही खोल दिया था।
उन्होंने सार्वजनिक तौर पर तब कोरबा की कलेक्टर रानू साहू पर भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप लगाए और राज्य सरकार से उन्हें हटाने की मांग की, लेकिन उनकी शिकायत धरी की धरी रह गई। राजस्थान छत्तीसगढ़ में हालांकि एक वर्ग का कहना है कि मंत्री अपने इलाके में होने वाले ठेके में अपनी भूमिका तय करना चाहते थे, इसलिए वो अफसरों के खिलाफ थे। विधानसभा चुनाव हारने के बाद जयसिंह अग्रवाल ने फिर अपने आरोपों को दोहराया। उन्होंने कहा कि खेतों को सुरक्षित रखने के लिए बाड़ा मनाया जा रहा है, अगर वो बाड़ा ही खेत को खो दिए तो क्या होगा। जयसिंह अग्रवाल ने कहा, इन अधिकारियों ने पूरे साढ़े चार साल तक कोरबा के माहौल को खराब किया है। यहाँ पर सरकार की इतनी एंटी इनकम्बेंसी पैदा की। अभी का जो चुनाव था वो चुनाव थोड़ा सेंट्रलाइज हो गया था। उस जनादेश का हमारी सरकार सही तरीके से आदर नहीं कर पाई। जयसिंह अग्रवाल ने कहा कि राज्य में मंत्रियों को अधिकार ही नहीं दिए गए, सरकार की पूरी ताकत कुछ लोगों में सिमट की रह गई। bhupesh baghel के बेहद करीबी Congress विधायक बृहस्पति सिंह ने जुलाई 2021 में जब डेढ़ दर्जन Congress विधायकों के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करके Congress सरकार में मंत्री टी एस सिंहदेव पर हत्या की साजिश का आरोप लगाया तो सनसनीखेज फैल गई। लेकिन टी एस सिंहदेव विधानसभा की कार्रवाई के बीच ये कहकर निकल गए कि जब इस मामले की जांच नहीं हो जाती तब तक वो सदन नहीं आएंगे। इसके बाद भी मुख्यमंत्री bhupesh baghel अपने करीबी विधायक के गंभीर आरोप पर चुप रहे। बृहस्पति सिंह पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। अब विधानसभा चुनाव के बाद जब मुख्यमंत्री bhupesh baghel पर अहंकारी होने और मंत्रियों को अधिकार नहीं देने पर सवाल उठाए जा रहे हैं तो बृहस्पति सिंह फिर से टी एस सिंहदेव के खिलाफ बयान देने के लिए सामने आए। बृहस्पति सिंह ने न केवल टी एस सिंहदेव को लेकर सवाल उठाए बल्कि Congress की प्रदेश प्रभारी कुमारी सैलजा पर भी निशाना साधा। उन्होंने आरोप लगाया कि Congress की प्रभारी कुमारी सैलजा के कारण पार्टी राज्य में हार गई। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसी ही तमाम जानकारी के लिए हमारा चैनल news1today जरूर सब्सक्राइब।